आप सबका स्वागत है manoj kumar das classes में। आज हम लोग competitive maths में कार्य और समय से कुछ क्वेश्चंस लाए हैं जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो चलिए चलते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, एक कोई कार्य को पाँच दिनों में पूरा कर सकता है, उसी तरह के तीन कार्यों को पूरा करने में उसे कितना वक्त लगेगा? ये तो सिंपल है क्योंकि पाँच दिन में है तो फिफ्टीन डेज में हो जाएगा उसी तरह के काम को करने में, तीन दिन तीन कार्यों को करने में। लेकिन इस टाइप का हम लोग फार्मूला में एक बनाएंगे, जैसे M one D one W two equal to M two D two W one. देखिए जैसे इसमें एम वन, एम वन तो वन है क्योंकि आदमी दोनों में एक ही बराबर है तो दोनों तरफ हम लोग वन ही लिख, लिख देते हैं। और डी वन डी टू, इसमें हम लोगों को पता है कि यहाँ फाइव डेज है डेज, और यहाँ हम लोगों को डी टू पता करना है। और तीन कार्य, वर्क कितना है तीन, डब्लू टू, डब्लू टू ये है तीन कार्य, इधर इधर वन, तो डी टू इक्वल टू क्या हो जाएगा फिफ्टीन, पंद्रह दिन हो गया इसका आंसर। ठीक है, एम वन आदमी है दोनों तरफ एक ही जैसा है, मतलब एक ही है, ए ही है, और डे है तो वो फाइव इसमें है डी फर्स्ट वाला में, और सेकंड वाला में क्या है डी टू, इसको निकालना है हम लोग। वर्क इसमें तीन है और इसमें वन है। ठीक है, सेकंड वाला को वर्क टू बोल रहे हैं। ठीक है, तो इसका आंसर हो गया पंद्रह दिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें सोलह व्यक्ति किसी कार्य को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं, उसी कार्य को चालीस दिनों में संपन्न करने के लिए कितने व्यक्ति चाहिए? फिर से सेम फार्मूला यूज करेंगे, M one D one W two equal to M two D two W one. अब हम लोग वैल्यू रखते हैं, देखिए सोलह व्यक्ति है तो सोलह यहाँ रख देंगे, किसी कार्य को दस दिन में तो दस दिन में पूरा करता है डब्लू टू, तो उसी कार्य को चालीस दिन में, तो मतलब ये दोनों सेम ही है, मतलब वन ही लिख देते हैं इसमें, चालीस दिनों में, तो एम टू निकालना है चालीस दिनों में पूरा करने के लिए कितना आदमी चाहिए। ठीक है, ये चालीस हो गया, और यह वर्क तो दोनों में वन ही होगा, कहीं सेम काम है, तो इसमें आ जाएगा sixteen into ten by forty, नीचे आ गया M two equal to four, zero zero cut जाएगा, फोर फोर से सिक्सटीन, एम टू आ गया फोर, इसका आंसर हो गया फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। चालीस व्यक्ति साठ वृक्षों को आठ घंटे में काट सकते हैं, यदि आठ व्यक्ति कार्य छोड़ दे तो बारह घंटे में कितने वृक्ष काट लेंगे जाएंगे। चलिए इसको सॉल्व करते हैं।
M one D one W two, याद रहे यहाँ डब्लू टू लिखेंगे, ठीक है, यहाँ एम टू डी टू और डब्लू वन। अब देखिए यहाँ पर पहले एम दोनों तरफ का लिख लेते हैं, चालीस व्यक्ति यहाँ है तो चालीस व्यक्ति यहाँ भी लिख दे रहे हैं, और इधर में कितना है आठ व्यक्ति छोड़ दे रहे हैं, मतलब चालीस में आठ घटा दीजिए थर्टी टू, यहाँ के थर्टी टू यहाँ लिख देंगे, ठीक है। अब डी, डी मतलब एट, यहाँ आठ घंटा है, आठ घंटा है फर्स्ट में, और यहाँ पर यह बारह घंटा, बारह घंटे में कितने वृक्ष तो है हो गया यहाँ। और डब्लू टू चालीस व्यक्ति साठ वृक्ष, यहाँ साठ वृक्ष है, और यहाँ हम लोग को डब्लू टू ही निकालना है, ठीक है। डब्लू टू कितना वृक्ष कटे कटेगा उसमें हमको निकालना है, तो डब्लू टू निकालना है। तो इसमें क्या हो जाएगा, W two equal to thirty two into six twelve into sixty, और ये नीचे चला आएगा फोर्टी इंटू एट, ठीक है। ध्यान दीजिए डब्लू टू निकालना है तो इसको सबको नीचे भेज देंगे, जीरो जीरो का कैंसिल हो जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, एट फोर जा thirty two, W two equal to हो जाएगा फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व को सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे सेवेंटी टू, यानी सेवेंटी टू, बहत्तर वृक्ष कट काट लिए जाएंगे, ठीक है। इसका आंसर हो गया बहत्तर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। आज का अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन को देखिए, पांच व्यक्ति छह दिनों तक छह घंटे प्रतिदिन कार्य करके दस खिलौने तैयार कर सकते हैं, तो कितने दिनों में बारह व्यक्ति आठ घंटा प्रतिदिन कार्य करके सोलह खिलौने तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए छः दिन छः घंटा, थोड़ा इसमें थोड़ा बढ़ गया है। यहाँ देखिए कितने दिन में निकलेगा, आठ घंटा, ठीक है, आठ घंटा इसमें दिया हुआ। तो इसमें भी हम लोग अगर हम लोग वही वाला फार्मूला यूज करते हैं तो थोड़ा सा चेंजिंग आएगा इसमें। देखिए क्या, फर्स्ट में हम लोग एम वन को लिखते हैं, ठीक है, पांच व्यक्ति, इधर है पांच, बारह व्यक्ति, तो यहाँ ट्वेल्व लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए इसमें डी वन, डी वन कितना है, डी वन के जगह में थोड़ा सा चेंजिंग हुआ, छः दिन छः घंटा, ठीक है, छः दिन छः घंटा, तो दोनों में तरफ घंटा भी है सेम, तो छः गुना छः दो बार लिख देंगे, सिक्स इंटू सिक्स, ठीक है। और यहाँ आठ घंटा तो है, लेकिन कितने दिनों में, तो एक चीज़ नहीं पता, तो हम लोग उसको एक्स मान लेते हैं फिलहाल, या फिर डी टू ही मान लेते हैं, और डी टू मान लेते हैं, और यहाँ आठ घंटा, तो आठ को लिख देंगे, ठीक है, ध्यान दीजिए आठ घंटा। सोलह खिलौने खिलौने इसमें है, और इसमें कितना खिलौने तैयार हो रहे हैं, दस खिलौने, तो इसमें इसमें इसका जो है दस जो है यहाँ लिखेंगे, टेन को है यहाँ लिखेंगे, और ये सिक्सटीन यहाँ, यहाँ पलट जाता है, ठीक है। हम लोग को निकालना है D two, five into six into six into sixteen, और ये नीचे twelve into eight into ten, D two, five one जा फाइव, फाइव टू जा टेन हो गया यहाँ, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, टू टू कैंसिल हो जाएगा यहाँ, और ये टू थ्री जा six, three equal to D two.
D two equal to three, three हो गया। तो आंसर क्या हो जाएगा, तो कितने दिनों में, तो तीन दिनों में आंसर हो जाएगा इसका, तीन दिनों में उसको काम को पूरा कर सकेगा। तो ऐसे ही क्लासेस के लिए बने रहें, चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.